दोस्तों, ये जामिया के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है कि कितने नंबर लाने होते हैं हॉस्टल के लिए, यानी जामिया में कितने नंबर लाने होते हैं हॉस्टल मिलने के लिए। अब ये नंबर क्या टेस्ट के हैं या आपके क्वालिफाइंग एग्जामिनेशंस के हैं, जैसे 10वीं 12वीं ग्रेजुएशन का। तो जामिया में कितने नंबर लाने पे हॉस्टल मिलता है इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। और फॉर्म कैसे भरा जाता है, ऑनलाइन भरा जाता है या ऑफलाइन भरा जाता है, मेस में फैसिलिटी में कितना मिलते हैं, फीस कितना लगता है, खाने को कितना मिलता है, कितना बजे तक आप रात को आना कंपलसरी होता है, टाइमिंग खाने का क्या होता है, पूरी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो ये वीडियो बहुत ही अहम इंपॉर्टेंट ज़रूरी है, तो इसको मिस मत कीजिए। चलिए फटाफट फटाफट ऑफिशियल वेबसाइट पे ले चलता हूँ और ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर दूध का दूध पानी का पानी होता है। ये आ गया है नोटिस, एक दो दिन पहले ही आया है, 27 जून को ये नोटिस आया है कि फॉर्म आ गया है किसके स्कूल के क्लास सिक्स टू ट्वेल्व के fresh admission in Jamia school hostel. तो जैसे जामिया स्कूल का जान जाएंगे उसी तरह यूनिवर्सिटी का भी होगा, तो स्कूल का जान लीजिए उसी तरह का यूनिवर्सिटी का भी होगा। तो मोटा मोटी स्कूल और यूनिवर्सिटी का सब सेम है। जामिया में हॉस्टल छठवीं क्लास से शुरुआत होता है, पाँचवीं तक बच्चे अपने घर से ही आया करते हैं। तो छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, इन सभी को हॉस्टल मिलता है। एप्लीकेशन फॉर्म निकला हुआ है, दो सौ रुपया इन कैश, कैश जमा करना होगा पंद्रह जुलाई से पहले। ये तो नोटिस आ गया। अब इसमें लिखा है कि फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा, तो ये रहा फॉर्म, चार पेज का फॉर्म है, Application form for the fresh admission in Jamia school hostel. इसी तरह यूनिवर्सिटी का भी आएगा। सेशन 2024 से 25 के लिए है। आने वाले जब भी आप देखेंगे हर सेशन में मोरलेस सब सेम होता है, लेकिन कितने नंबर लाने होते हैं ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये चारों पेजेस का मैंने स्क्रॉल करके दिखा दिया है। अब मैं आपको मेन चीज़ दिखाता हूँ। देखिए, जामिया के हॉस्टल के लाइब्रेरी में बहुत अच्छे बुक्स होते हैं। तो जामिया के कॉलेज में और स्कूल में भी लाइब्रेरी है और हॉस्टल में भी लाइब्रेरी है। तो बहुत अच्छे कलेक्शंस है बुक्स के, जो कि आपको मैगजीन से लेके न्यूज़पेपर, टेक्स्ट बुक और आपके क्लास के भी बुक्स मिल जाएंगे इस लाइब्रेरी में। तो लाइब्रेरी मिलेगा हॉस्टल में भी, कॉलेज में भी, स्कूल में भी। कितनी अच्छी बात है। तो ये तो रहा लाइब्रेरी के बाद, लेकिन कितने नंबर आपको लाने पड़ेंगे ये अहम इंपॉर्टेंट ज़रूरी है, तभी तो इसमें दाखिला एडमिशन प्रवेश हो जाएगा। अटेंडेंस के लिए ये ज़रूरी है कि all the boarder should present in the hostel latest by nine P M. रात को नौ बजे तक किसी हालत में सारे बच्चों को आ जाना है। ये नहीं कि रात को ग्यारह बजे आएंगे तो स्कूल के हॉस्टल बंद हो जाते हैं। तो ये सारे नियम कानून होते हैं कि कब तक आपको आना है। बाकी और भी नियम कानून है लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि लेटेस्ट नौ बजे शाम तक आपको आना ही होता है। और लाइब्रेरी में बुक्स होते हैं, हॉस्टल में बुक्स होते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि बुक्स खरीदना आपको लाइब्रेरी में भी मिल जाते हैं। डाइनिंग हॉल कब तक खुला रहता है? तो ब्रेकफास्ट के लिए साढ़े छः बजे सुबह से लेके यहाँ सात बजे सुबह तक।
यानी आधे घंटे का ब्रेकफास्ट होगा साढ़े छः बजे से लेकर सात बजे तक, लंच एक बजे से लेकर दो बजे तक होगा, डिनर साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे विंटर में, समर में आठ बजे रात से लेकर नौ बजे तक गर्मियों में डिनर होता है। तो लंच का समय सेम है, ब्रेकफास्ट का समय सेम है, खाली डिनर में ठंड में थोड़ा आधा घंटा पहले हो जाता है, आप देख सकते हैं साढ़े आधा घंटा मतलब साढ़े सात से साढ़े आठ, एक घंटे तक डिनर, और आठ बजे से नौ बजे गर्मियों में हो जाता है। तो ये टाइमिंग बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बहुत लोगों का पता चले कि टाइमिंग क्या होता है जामिया के हॉस्टल में खाने पीने का, ठीक है। Dining hall shall start from academic session from first week of July. जुलाई के पहले सप्ताह से डाइनिंग स्टार्ट हो जाती है, खाने पीने मिलने लगता है, ठीक है। बाकी और सारी चीज़ें ना बता के आपको फटाफट चीज़ें आपको बता। यूटिलिटी आपको वॉशिंग के लिए आपको धोबी आएंगे, आपको कपड़े ले जाएंगे, वो वो भी मैं बताऊंगा कैसे आपको देने हैं कपड़े। मेस का फीस आपको लगता है, हॉस्टल फीस लगता है, मोड ऑफ पेमेंट्स जो होता है वो हॉस्टल फीस जो होता है पूरी साल को एक ही बार देने होते हैं, पूरी साल का एक ही बार देने होते हैं। बाकी मेस का जो है वो आप देख सकते हैं कि mess fees charge in two instalment. First installment which include hostel fee for four months, food charges, और सेकेंड इंस्टॉलमेंट फॉर फाइव मंथ्स। तो टोटल नौ महीने ही आपके एकेडमिक्स होते हैं, ठीक है। Mess fee is subject to change with the prior approval company, यानी मेस का जो फीस है वो भी चेंज हो सकते हैं। तो हॉस्टल फीस जो है वो एक बार देने होते हैं, मेस का फी पहले चार महीने का, उसके बाद पाँच महीने का। अब मोड ऑफ पेमेंट आपको बहुत सारे तरीके हैं जो आप देख सकते हैं, जब हॉस्टल में लेंगे तब रिफंड भी हो जाते हैं एडमिशन फी, कुछ कंडीशंस है। देखिए हॉस्टल के फीस क्या है, हॉस्टल के फीस जो है न्यू अलॉटमेंट के लिए पंद्रह हजार तीन सौ पचास एक साल का पूरा है। रिन्यूअल के लिए बारह हजार पाँच सौ पचास, ये एक साल का है, ठीक है, ये पूरा एक साल के लिए है जो कि एक बार में आपको पेमेंट करने होंगे। तो मोटा मोटी हॉस्टल के एक हज़ार रुपया एक महीने का पड़ा, कितना, एक हज़ार रुपया, जिसमें आपको पानी का टेंशन नहीं है, बिजली का टेंशन नहीं है, खेलने का टेंशन नहीं है, सेफ्टी का टेंशन नहीं है, आपको कपड़े कहाँ देने हैं, कपड़े कहाँ धुलवाने इसका टेंशन नहीं है, बुक्स कहाँ से लेने इसका टेंशन नहीं है। तो हर चीज़ आपको हॉस्टल में मिलेगा। मामूली फीस है पंद्रह हज़ार फ्रेश एडमिशन के लिए और बारह हज़ार रिन्यूअल के लिए। अभी देखिए मेस का चार्जेस जो है छब्बीस सौ रुपये एक महीने का है, दस महीने का छब्बीस हज़ार है। Item served as per mess menu, जो मेस में मेन्यू डिसाइड होगा कि नाश्ता में क्या बनेगा, संडे के दिन डिनर में क्या बनेगा, लंच में क्या बनेगा, सातों दिन का पूरा एक चार्ट होता है, उसमें रहता है कि कब क्या क्या आपको मिलेगा। तो देखिए मामूली छब्बीस सौ रुपया एक महीने का खाने का हो गया और एक हज़ार रुपया हॉस्टल फी हो गया। तो मान लीजिए कि छत्तीस सौ रुपया में आपका एक महीने का खर्चा चल जाएगा जामिया के हॉस्टल लेके।
अब धोबी के चार्जेस क्या है? एक महीने का ढाई सौ रुपया में आपके कपड़े भी धुल जाएंगे। महीने में साठ मैक्सिमम क्लोज हो सकते हैं। कितना? साठ, यानी दिन में दो, तो तीस दिन में आपके साठ कपड़े ही वो धोएंगे धोबी, ढाई सौ रुपया लेगा। तो ये है धोबी चार्जेस, ये रहा खाने के चार्जेस, ये रहा हॉस्टल चार्जेस। तो पूरा कंप्लीट डिटेल्स बता दिया हूँ। अब आपको फटाफट आ जाता हूँ कितने मार्क्स लाने पड़ेंगे कि जाके आपको जामिया जैसे अच्छी यूनिवर्सिटी का हॉस्टल मिलेगा। तो देखिए ये complete point wise admission criteria है। अगर आपका साठ से सत्तर परसेंट है तो दस पॉइंट मिल जाएंगे। अगर सत्तर से अस्सी परसेंट है, किसमें? क्वालिफाइंग एग्जामिनेशंस में। एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे इलेवेंथ में आपने एडमिशन लिया तो आपका दसवीं का मार्क्स चेक किया जाएगा, नाइन्थ में आपने एडमिशन लिया तो आठवीं का चेक किया जाएगा, अगर आप डिप्लोमा इंजीनियरिंग में एडमिशन लेते हैं तो दसवीं का चेक किया जाएगा, अगर ग्रेजुएशन में लिए तो बारहवीं का चेक किया जाएगा, अगर मास्टर डिग्री में लिए तो ग्रेजुएशन का मार्क्स आपका चेक किया जाएगा। तो अगर आप साठ से सत्तर लाते तो दस नंबर मिल जाएगा, सत्तर से अस्सी लाएंगे तो बीस नंबर, अस्सी से नब्बे लाएंगे तो तीस नंबर, नब्बे से ऊपर है आपका तो चालीस के चालीस नंबर मिल जाएंगे। तो क्या यही काफ़ी है? नहीं, ये काफ़ी नहीं है। बहुत सारे लोग नब्बे नंबर, नब्बे प्रतिशत ला के भी हॉस्टल नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि टोटल हंड्रेड मार्क्स लाने हैं। कैसे? स्पोर्ट्स में अगर भागीदारी रखते हैं, नेशनल लेवल पे खेले हैं तो दस पॉइंट्स मिल जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे छः पॉइंट्स, स्कूल लेवल पे चार पॉइंट्स। तो नंबर लाए हैं, स्पोर्ट्स में नहीं है तो ये दस के दस कट जाएंगे। एनसीसी में अगर पार्टिसिपेट करते हैं या एनएसएस में, एनएसएस में जैसे सोशल सर्विस स्कीम्स होती है उसमें, या कैडेट कॉर्प्स जो होते हैं एनसीसी, ए सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन आपके पास है तो आपको तीन पॉइंट्स मिल जाएंगे, ठीक है। ए सर्टिफिकेट है तो, सिर्फ पार्टिसिपेशन है तो दो मिलेंगे, टोटल पांच मार्क्स यहाँ पे मिल जाते हैं, राइट। स्कूल के सीनियरिटी यानी जो पहले से पढ़ रहा है, जैसे इलेवेंथ में कोई बच्चा गया है और दसवीं से जामिया से ही किया है तो उसका सीनियरिटी में पाँच पॉइंट्स मिल जाएंगे, यानी जामिया से जो दसवीं किए हैं उनको ग्यारहवीं में जाके हॉस्टल में पाँच नंबर ग्रेस मिल जाएगा। अब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, जो लोग आ, का घर का इनकम पाँच लाख से कम है, जिन बच्चों का घर का इनकम पाँच लाख से कम है तो उसको पाँच पॉइंट मिल जाएंगे, जिनके पाँच से आठ है उनको तीन मिल जाएंगे, जिन घर के बच्चों का इनकम आठ लाख से ऊपर है उनको जीरो बटा सन्नाटा मिलेगा, पांच में से एक भी नंबर नहीं मिलेगा। तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए भी यहाँ मास है। डिस्टेंस फ्रॉम होम, दिल्ली में जामिया है और जामिया से जितना दूर घर है उतने पॉइंट्स बनते हैं। अगर बारह सौ किलोमीटर से दूर है, फॉर एग्जांपल अगर बंगाल में तो आपको पाँच नंबर मिल जाएगा, अगर आप बिहार में है तो चार नंबर मिल जाएगा, अगर यूपी के गोरखपुर एरिया में है 600 किलोमीटर है तो तीन नंबर मिल जाएगा, अगर आप बदायूं वगैरह के रहने वाले हैं तो दो नंबर मिल जाएगा, अगर 300 के अंदर है जैसे बुलंदशहर है, सहारनपुर है, आ, आपका हरियाणा में आपका सोनीपत हो सकता है, पानीपत हो सकता है, गुड़गांव हो सकता है, फरीदाबाद है, 300 किलोमीटर के अंदर है तो एक नंबर मिलेगा। अगर आप उससे भी कम है, नज़दीक है बिल्कुल दिल्ली में, तो कोई पॉइंट्स नहीं मिलेगा। Interview as per assessment by interview committee duly constituted by vice chancellor. Interview के 30 मार्क्स है, तो ये टोटल 100 मार्क्स बनते हैं। सिर्फ आपका टेस्ट का मार्क्स का कोई मतलब नहीं है, टेस्ट का मार्क्स का कोई मतलब नहीं है। जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशंस है उसके बेस पे आपको ये 40 पॉइंट्स है। स्पोर्ट्स, एनसीसी, स्कूल के सीनियरिटी, आपका इकोनॉमिक कंडीशन, घर का घर कितना दूर है दिल्ली से, इंटरव्यू में कैसे आपका मार्क्स मिलता है, ये 100 पॉइंट्स में से जिसका ज़्यादा पॉइंट्स आएगा उसको मिलेगा क्या चीज़, उसको मिलेगा हॉस्टल, जामिया का हॉस्टल। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा गाइडलाइंस इसी तरह आपको यूनिवर्सिटी कॉलेज का भी पता चलेगा। मैंने तो स्कूल का ही आपको दिया है, इसी तरह सेम मोर और लेस लगभग अप्रोक्सीमेटली यूनिवर्सिटी का भी सेम क्राइटेरिया होता है। और भी कुछ हॉस्टल से कुछ है दिमाग में तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि गेस्ट को लाना है नहीं लाना है, दोस्त आके रह सकते हैं नहीं रह सकते हैं, ये सारे क्या क्या पनिशमेंट हो सकते हैं, क्या क्या आपको अवार्ड्स भी हो सकते हैं, वो सारे चीज़ें और भी डिटेल है। ये 16 पेज के आप पढ़ेंगे हॉस्टल के गाइडलाइंस तो पता चलेगा। इसी तरह यूनिवर्सिटी के भी गाइडलाइंस आने वाली है, Jamia AMU, BHU, JNU, DU, Ambedkar university, Allahabad university और भी कई अच्छे यूनिवर्सिटी का मैं वीडियोस फटाफट लाने वाला हूं। एडमिशन का समय चल रहा है, एडमिशन का सीज़न चल रहा है, तो इस सीज़न में आप अच्छे से गाइडलाइंस लीजिए इस चैनल से और अपने करियर को आगे बढ़ाइए। तो मिलते हैं ऐसी यूजफुल वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय जामिया।